आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो नो कॉन्फिडेंस मोशन आ गया है, पता ही है no confidence motion, Narendra Modi, Bhagwant Mann देखिए कैसे देख रहे हैं ममता बनर्जी को, हम्बा हम्बा रुम्बा रुम्बा बुम्बा बुम्बा, ठीक है। तो गौरव गोगोई जो है वो नो कॉन्फिडेंस मोशन लेके आए हैं, ठीक है। और गौरव गोगोई तरुण गोगोई से, तरुण गोगोई के बेटे हैं जो कि फॉर्मर चीफ मिनिस्टर थे। कैरोली कंस्टिट्यूएंसी जो कि आसाम, तो बहुत ही बढ़िया स्ट्रैटेजी है। नॉर्थ ईस्ट का एक एमपी जो है वो नो कॉन्फिडेंस मोशन, अविश्वास प्रस्ताव लेके आएगा। कुछ इंपॉर्टेंट चीजें, सबसे पहले तो अविश्वास प्रस्ताव क्या होता है, आर्टिकल 75 3 के तहत जो मिनिस्टर्स हैं they are responsible to the Lok Sabha. तो Lok Sabha गिरा दो, मतलब मिनिस्टर्स सरकार गिरा दो, सब खत्म हो जाएगा, Lok Sabha डिसॉल्व हो जाएगी। दूसरा, सिर्फ Lok Sabha में ही अविश्वास प्रस्ताव लाया जाता है, क्योंकि जाहिर सी बात है डायरेक्ट इलेक्शंस वहीं होते हैं, क्योंकि राज्यसभा में इनडायरेक्ट इलेक्शंस होते हैं, तो वहां पे चुन के लोग नहीं आते, तो वहां पे वैसे भी नहीं लाया जा सकता, तो Lok Sabha में ही लाया जाता है। तीसरा, कम से कम 50 मेंबर्स तो होने ही चाहिए, यानी कि लगभग लगभग वन टेंथ की यहाँ पे बात हो रही है, तो 50 मेंबर्स तो हो ही, 50 मेंबर्स इसको सपोर्ट करें, उसके बाद जो है वो काम होता है। फिर 198, एक से लेकर 5 तक रूल्स दिए हुए हैं। ये संविधान में कहीं अविश्वास प्रस्ताव के बारे में नहीं लिखा है, लेकिन अलग से रूल्स एंड प्रोसीजर जो बनाए कि पार्लियामेंट कैसे चलेगी, उसमें ये बात लिखी है। रूल 267 डिबेट्स के बारे में कहता है, ठीक है, और इसी पे ही बहुत ज्यादा फोकस किया जा रहा है कि रूल 267 कहता है डिबेट्स होंगी, तगड़े तरीके से हम बहस करेंगे। अब बहस किस पे होगी अभी हम बताएंगे। चौथा, फोर्थ पॉइंट, सुबह 10 बजे तक ये मोशन आपको लाना पड़ेगा अभी। तो ये तो नो कॉन्फिडेंस मोशन के बारे में बात हो गई। प्रस्ताव स्पीकर देखता है, उसके बाद इसको डाल देता है। अब इसमें जाहिर सी बात है कि अभी अगर बात करते हैं प्रेजेंट सिनारियो में, तो सबसे पहले आपको डार्क साइकोलॉजी का कोर्स लेना है। डार्क 40 कूपन कोड यूज करिए, मात्र छह सौ रुपये का ये कोर्स है। क्लास कल जो है वो, अ, mind games and psychological warfare पे है, ठीक है। नहीं आज थर्सडे, आज थर्सडे है ना, हाँ तो आज है इनफैक्ट क्लास, ठीक है। तो फटाक से कोर्स को अवेल करें, आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा। ओके चलो, तो हम यहाँ पे आ जाते हैं वापस। तो वापस आते हैं, तो अब क्या हो रहा है देखिए। सबसे पहले तो मनीष तिवारी कह रहे हैं कि ये मोरालिटी का क्वेश्चन है, ये बात है ही नहीं। जैसे इंदिरा गांधी ने बोला था कि आपको अपनी अंतरात्मा पे भरोसा करना होगा। डायनेमिक्स क्या है, पाँच सौ तिरालीस है, आपको पता ही है। सीट्स वैसे तो पाँच सौ बावन होती है, बट अभी, अ, पाँच सीट, अ, वैकेंट हैं, तो अभी पाँच सौ तिरालीस एमपी हैं। तो जो दो सौ बहत्तर का आंकड़ा आपको चाहिए, तीन सौ बत्तीस के करीब एमपी जो हैं वो बीजेपी के पास है, बाकी 160 के करीब, वैसे तो 140 है ऑपोजिशन के पास और 60 और है, 60 किसी के साथ नहीं है, है ना। तो अगर आप इन आंकड़ों को मिला लो तब भी सरकार गिरेगी तो नहीं, मुश्किल है, नामुमकिन है। वैसे आपको बता दूं कि यह अट्ठाईसवां नो कॉन्फिडेंस मोशन है। पिछली बार भी 2018 में नो कॉन्फिडेंस मोशन आया था, बट सरकार गिरी नहीं थी जुलाई 2018 में। और इस बार भी अगर आप देखो तो जुलाई ही डेट जो है वो चुनी जा रही है। तो अभी भी अट्ठाईसवां नो कॉन्फिडेंस मोशन है और सरकार अभी तक गिरी नहीं है। उन्नीस में सबसे पहले जेबी कृपलानी जो है, आचार्य कृपलानी, 30 साल तक जवाहरलाल नेहरू के साथ बड़ा इंपॉर्टेंट रोल रहा है उनका फ्रीडम मूवमेंट में, और उन्होंने बोला था कि मैं 30 साल तक साथ रहा हूं, हम दोस्त रहे हैं, लेकिन मुझे अपनी अंतरात्मा को सुन-, सुनना है, जो काम हो रहा है वो उससे हम सहमत नहीं है और इसलिए हम नो कॉन्फिडेंस मोशन ला रहे हैं। मोरारजी देसाई के खिलाफ नो कॉन्फिडेंस मोशन आया था 1979 में, लेकिन उससे पहले उन्होंने इस्तीफा दे दिया। सरकार गिरने का मतलब है गजब बेइज्जती है, कैसे सर उठा के चल पाओगे भाई। तो इसका मतलब यही है कि अगर किसी मिनिस्टर को लगता है, जैसे पीएम है या जो लीडर है उसको लगता है कि मेरी सरकार जाने वाली है, तो पहले इस्तीफा दे देगा वो। तो मोरारजी देसाई ने पहले इस्तीफा दे दिया था। अ, मनमोहन सिंह के खिलाफ भी नो कॉन्फिडेंस मोशन आया था, बहुत ही मतलब बाल बाल बचे थे उस समय सीपीआई ने, क्योंकि उस समय आपको याद है कि अमेरिका से न्यूक्लियर डील की बात चल रही थी, ऐतिहासिक डील। तो अब अमेरिका और कम्युनिज्म ये बिल्कुल ऑपोजिट है। तो जो सीपीआई है, सीपीआई पार्टी है, सीपीआईएम, तो उन्होंने बोला भाई ऐसा नहीं हो सकता, ठीक है। तो फिर ये था कि कहीं, क्योंकि गठबंधन में थी, गठबंधन में थी सीपीआई के साथ, तो कहीं सीपीआई पीछे ना हट जाए, बट सीपीआई ने सपोर्ट किया और वो नो कॉन्फिडेंस मोशन चला गया। तो ये अट्ठाईसवां है, तो एक नो कॉन्फिडेंस मोशन भी जाएगा, सरकार गिरेगी नहीं। तो ला क्यों रहे हम? ला इसलिए रहे हैं ताकि Manipur पे डिबेट हो सके। देखिए इसमें एक रूल है कि 10 दिन के अंदर अंदर आपको डिबेट करनी पड़ेगी, रूल 267 है ना। आपको अर्जेंट मैटर, इससे पहले 2016 में जब डिमोनेटाइजेशन हुआ था तब इमरजेंसी डिबेट हुई थी। तो अब यहां पे ऑपोजिशन का यह कहना है कि मोदी साहब जो हैं वो कुछ बोल तो रहे नहीं हम, पार्लियामेंट के बाहर जाके वो बयान देते हैं, पार्लियामेंट में बयान देते नहीं है, डिबेट से बचते हैं, प्रेस, प्रेस कॉन्फ्रेंस करते नहीं है, तो कई, कैसा पीएम है ये? तो सबसे पहले तो आप हमको पार्लियामेंट में बयान दो, Manipur पे डिबेट होनी चाहिए। सरकार के लिए करो ना डिबेट, हम कब कह रहे हैं भाई करो डिस्कशन, नहीं PM Modi से ही करना है, PM Modi जब आएंगे तभी, क्योंकि वो है लीडर, वो देखेंगे ना सारी चीजें। तो PM Modi ने बोला चलो, अभी तो वैसे उन्होंने कुछ नहीं बोला है, बट कल उन्होंने बोला था, ठीक है, प्रगति मैदान आईईसीसी जो इंटरनेशनल एग्जीबिशन लगी थी, तब उन्होंने बोला था कि भारत तीसरी सबसे बड़ी इकॉनमी बन गया है, भारत बहुत आगे जाएगा, अगले टर्म में मोदी की गारंटी है कि हम भारत को सबसे बड़ा बना देंगे, वगैरह वगैरह वगैरह। तो ये सारी चीज़ें इन्होंने भी बोली है। और भारत वर्सेस इंडिया काफ़ी ज़्यादा चल रहा है। हिमंत बिस्वा शर्मा ने भी इंडिया हटा दिया, भारत लगा दिया। तो ये खैर पॉलिटिक्स है, तगड़े तरीके से हो रही है। मल्लिकार्जुन खड़गे जो है उन्होंने बोला कि सबके सब काला कपड़ा पहन के आएंगे, ठीक है, ताकि प्रोटेस्ट कर सके जो Manipur में हो रहा है, है ना। और बाकी व्हिप कल ही सबको जारी कर देगा और मेरे ख्याल में अभी कुछ ही देर में नो कॉन्फिडेंस मोशन पारित हो जाएगा और उसके बाद डिस्कशन होंगे। पता है सरकार नहीं गिरने वाली, राहुल गांधी बोल रहे हैं जो बोलना है आप बोल दीजिए, लेकिन हम तो आपसे जो जवाब है वो लेके ही रहेंगे। लेकिन आप ये समझिए कि बड़ा स्ट्रांग मूव है ये।
तो अभी डिबेट होगी। आप ये मेन मुद्दा डिबेट का है कि प्रधानमंत्री मोदी जो है वो कुछ बोल नहीं रहे हैं, तो मेन मुद्दा तो डिबेट का ही है कि आप कम से कम इस इश्यू पे डिस्कशन तो करें, ठीक है। तो अभी जो डिस्कशन होगा वो इसी पे ही होगा कि Manipur के हालात बहुत ज्यादा खराब हैं। उसके बाद जो भी बिजनेस है सब अभी सस्पेंडेड है, नो कॉन्फिडेंस मोशन आएगा और उसके बाद देखेंगे क्या होता है। लेकिन आप ये समझिए कि पूरी राजनीति हिल गई है, है ना। बहुत सारे पार्टी जो है सपोर्ट करें कि बिल्कुल नो कॉन्फिडेंस लेके आओ, लेकिन कुछ पार्टीज पीछे भी हैं। तो अब जो होगा हम बताएंगे। फिलहाल अभी नो कॉन्फिडेंस मोशन मुझे लगा कल आएगा, मतलब कल तो खैर नहीं आ सकता, लेकिन फिर भी मुझे लगा था शायद कल आ जाए, बट गौरव गोगोई जो है ये नो कॉन्फिडेंस मोशन लेके आएंगे। बाकी आज हमारी क्लास है तो आप कोर्स को अवेल करो, आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा। Thank you so much.